दोस्तों ZTV के Most Publish Shows में से एक है अपना टाइम आएगा जिसमें अभिनेत्री अनुशक सेन ने रानी के किरदार को बेहदी खुब सूर्ती से परदे पर पेश किया था जिसे दशकोद्वारा खुब पसंद किया गया था हाला कि अभिनेत्री अनुशक सेन ने इस किरदार को निभाने के लिए काफी जादा एफोर्ट्स लगाए थे लेकिन हैलत की बात तो ये है कि इतना एफोर्ट्स लगाने के बावजूद भी अभिनेत्री अनुशक सेन फेमस नहीं हो पाई और सबसे हरानी की बात तो ये है कि इनके ना फेमस होने के पीछे एक शक्स का बहुत बड़ा योगदान है जिनकी वज़ो से आज तक ये फेमस नहीं हो पाई तो आखिरकार कौन है वो शक्स जिनकी वज़ो से अनुशका सेन फेमस नहीं हो पाई और आज किस वीडियो में हम आपको उसी शक्स की बारे में बताने वाले हैं पर इससे पहले अभिनेत्री अनुश्का के लिए एक लाइक तो बनता है अभिनेत्री अनुश्का सेन हाली में खत्रों के खिलारी में बतार कंटेस्टेंट नज़र आई हैं जहां ये एक से बढ़कर एक स्टंट कर रही थी इसके अलावा जब ये अपना टाइम आएगा सीरिल में काम कर रहे थे तब ये काफी अच्छा प्रदर्शन कर रही थी का कांटा जिसकी वज़ों से आज तक अनुश्का सेन को पॉपलायर्टी हासल नहीं हुई तो बता दे कि वो शक्स कोई और नहीं बल्कि अपना टाइम आएगा सीरिल में इन्हें रिप्लेस कर चुकी अदकारा मेगारे है सुनकर आप सभी एरान हो गए होंगे कि अभिनेत्री मेगारे कैसे दरसल बता दे जब अभिनेत्री अनुश्का सेन अपना टाइम आएगा सीरिल में काम कर रही थी तो इन्हें कुछ समाई के लिए सीरिल से ब्रेक लेना था क्योंकि एक तो ये खत्रों के खिलारी में पार्टिसिपेट करना चाहती थी और एक इन्हें थोड़ा सा लंबा ब्रेक चाहिए था जिसके चलते जब इस सीरिल से ये रिप्लेस हुई तो मेकर ने अभिनेत्री मेगा रे को कास्ट कर लिया था जिसके चलते अनुश्का को यही लगा कि मेगा सीरिल में तब तक काम करेंगी जब तक ये सीरिल में दोबारा से वापसी नहीं कर लेती मगर हैरत की बात है कि जब ये सीरिल में बापसी करने के लिए आई ही तो मेगारे ने सीरिल से निकलने के लिए मना कर दिया और मेगार ने भी इस बारे में कुछ नहीं कहा जिसके चलते आज जहां मेगारे इस सीरिल से खूप अपलारिटी हासल कर रही है तो वही अभिनेत्री अनिश्का सेन आज इस फेम से अच्छूती रह गई है जुसके पीछवे की वज़ो आज तक ये सिर्फ अभिनेत्री मेगा को ही मानती है तो दोस्तों आपका इस बारे में क्या कहना है आप हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी जगत से जोड़िया ऐसी मसालदर खबरों को देखने और जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूले